कन्नौद अनुभाग श्वेत्र की SGM केलाश परती का राजनितिक हल्चलों के बीच बैतुल स्थान अंत्रन कर दिया गया लेकिन उनके स्थान पर आज तलक कोई नियुक्ति नहीं की गई खाते गाव अनुभाग श्वेत्र की SGM संतोष तिवारी को प्रभारी SGM का प्रभार दिया गया है ऐसा ही मामला तहसिल कारिले कन्नौद का है तहसिलदार संजोश शर्मा का इस्थाना अंत्रन जन्वरी माह में छतरपुर हो जाने के बाद से प्रभारी तहसिलदार खाते गा स्वस्त रहते हैं जमीन बटवारों को लेकर नयाय के लिए कन्नौद तहसिल कारेले के चक्कर काट रहे हैं वैश्विक आपदा कोरोना काल में अनुभाग श्वेत्र के जिम्मदार अधिकारी नहीं होना यह कई मायनों में कई प्रश्न खड़े करता है जिसको लेकर प्रशाशन को गेर जिम्मदार ठहराया है तो आपका कहां के रेने वाले कहां पर आए आप देशिल में कितने दिनों से आप आ रहे हैं यह पर तेसिल में किस प्रक्रण को लेकर आ रहे हैं आप यह जंशाब कर देश्विक आजिए तो इस आदेश के संबत में क्या करना है आपका कराना चाहते हैं और तेसिल मेने से चक्कर काट रहे हैं आपका केना है और इस अम्मद में आपने कहां कहां पर जानकरी और इस विकायत की है। थाना में भी गय से। फिर क्या हुआ है वहां से थाने वालों ने क्या बोला। सब ललकार के भगाजा हमारी प्राप्ति निकाल कर देदी और रपोर्ट ने लिखी फिर दूसरे रोज बुला कर लिखी कहां क्या लिखी वो भी प्राप्ति निदियम। कि देखिए बड़ा दुरुभाग है कि मद्विद्श शर्कार प्रदीश के अंदर जिस तरह का हालात हैं आज कन्यों सब्डियों जो है एक समय जिला मुक्ठा लिवा करता था एसपी केलेक्टर का मुकाम यह होता था आज सब्डियों के हालत इतनी खराब हो चुकी है कि अब दो लगबक दो लाग से ज़्यादा कि आबादी इस बास से प्रभाई थो रही है और अभी का जो समय बरसाथ शुकी शुरू है वो नहीं होना है खाट की बीच की गेहों की खरीदी चने खरीदी जहां किसानों को बार-बार तकलिव का सामना करना पड़ रहा है लेकि अधिकारी को ना होने से और चुकि एक अधिकारी पास दोने ज़केक चार्ज यह परिशाने हमापे भी हो रही है और अभी अभी पिछले मतलब 8-10 दि में तीन बार चक्का जाम हो चुका है चक्का जाम इसलिए हो पाए गेहों खरीदी में करबड हो रही है मेरा देवास दे चंचल भारती की रिपोर्ट